कठोपनिषद मुंडकोपनिषद, दूसरा मुंडक, दूसरा खंड, श्लोक संख्या आठ। मुंडकोपनिषद के दूसरे खंड के, दूसरे मुंडक के दूसरे खंड का श्लोक संख्या आठ कहता है, भिद्यते हृदय ग्रंथि ही छिद्यन्ते सर्वसंशयाः, क्षीयन्ते चास्य कर्माणि तस्मिन् दृष्टे परावरे। इस श्लोक का प्रयोग वहाँ पर भी बहुधा किया जाता है जब एक प्रश्न, एक शंका आती है।
हाँ।
लोग प्रश्न पूछते हैं कि जिस समय व्यक्ति मोक्ष में जाता है, जब किसी व्यक्ति के मोक्ष जैसी स्थिति हो जाती है, तो क्या व्यक्ति के पाप पुण्य रहते हैं या पाप पुण्य समाप्त हो जाते हैं? या मुक्ति के बाद जब व्यक्ति का जन्म होता है तो कैसा जन्म होता है, और अगर वो जन्म होता है तो किस आधार पर होता है? क्या कोई पाप पुण्य रहते हैं या बिना पाप पुण्यों के ही जन्म हो जाता है? क्योंकि नियम क्या कहता है कि बिना पाप पुण्यों के जन्म नहीं होता। हमारा जन्म हमारे कर्मों के आधार पर होता है, और मोक्ष से जो आत्माएँ लौटती हैं उनके भला कौन से कर्म होंगे कि जो उन्हें जन्म मिलता है? तब कहा जाता है तो दो पक्ष बन जाते हैं। पहला पक्ष होता है जो कहता है कि नहीं, मनुष्य के कुछ कर्म शेष रहते हैं जिनका फल भोगना बाकी है, ऐसे कर्म जिनका भी फल नहीं भोगा गया है, मुक्ति में जाने से पहले के कर्म। तो जब नया जन्म मिलता है मुक्ति के पश्चात, तब उन्हीं पूर्वकृत कर्मों के आधार पर मिलता है। एक दूसरा पक्ष है जो कहता है कि नहीं, मोक्ष में जाने से पहले मनुष्य के सारे कर्म नष्ट हो जाते हैं, कोई कर्म शेष बचता ही नहीं है, इसलिए बिना कर्मों के सामान्य मनुष्य का जन्म मिलता है। दोनों पक्षों के पास कुछ कुछ प्रमाण होते हैं, लेकिन जो पक्ष कहता है कि मुक्ति में जाने से पहले व्यक्ति के सारे कर्म समाप्त हो जाते हैं, कोई कर्म शेष नहीं बचता, वो अपने पक्ष की पुष्टि में इस आठवें श्लोक को प्रस्तुत करते हैं। मोक्ष है और मोक्ष के बाद जीवन भी है। मोक्ष और मोक्ष के बाद जीवन, ये दोनों चीजें हैं, लेकिन इनके बीच में समस्या ये आती है कि मुक्ति में जब जाते हैं तो वो कर्म के साथ जाते हैं या कर्म के बिना जाते हैं। तो आठवां श्लोक कहता है, भिद्यते हृदय ग्रंथि ही, हृदय की गांठें खुल जाती हैं, जिसको हम अविद्या रूपी गांठें कहते हैं, वो अविद्या रूपी गांठें खुल जाती हैं, अभी गुथी हुई हैं।
अभी संशय है हमारे मन में, अभी प्रश्न है, अभी विद्या पूरी तरह से नहीं है। तो ये विद्या का न होना, जानकारी का न होना ही ये हमारे हृदय की गांठें हैं। कहा, भिद्यते हृदय ग्रंथि छिद्यन्ते सर्व संशया, सारे के सारे संशय टूट जाते हैं, समाप्त हो जाते हैं। फिर कहा, क्षीयन्ते चास्य कर्माणि, और इस व्यक्ति के कर्म भी क्षीयन्ते नष्ट हो जाते हैं। कब? तस्मिन दृष्टे परावरे, उस परम परमेश्वर को परावरे यानी कि जो कि आर पार है सबके, जो कि परे से भी परे है, जो कि और छोर से भी आगे है, सीमा से भी आगे, तस्मिन दृष्टे परावरे, ऐसे उस परमेश्वर को दृष्टि देख लेने पर क्या-क्या कार्य होते हैं? पहला कार्य, हृदय की अविद्या हट जाती है, यानी किसी प्रकार की कोई अविद्या, कोई गलत जानकारी शेष नहीं रहती। अपने आप में बड़ा उद्देश्य है, अपने आप में बड़ी बात है, क्योंकि किसी व्यक्ति के भीतर एक भी संशय न रहे, एक भी विषय में उसे कोई गलत जानकारी न रहे, सारी की सारी सही जानकारी हो जाए, ये अपने आप में जीवन के लिए बड़ी बात है। फिर कह रहे हैं छिद्यन्ते सर्व संशया, और जिन जिन वस्तुओं के प्रति संशय था, एक तो है अविद्या, गलत जानकारी, दूसरा गलत जानकारी तो नहीं है पर क्लियर भी नहीं हो रहा है, अभी मैंने कुछ माना नहीं है। क्यों? क्योंकि मेरे पास कुछ मजबूत आधार ही नहीं है, इसलिए अंदर संशय बना हुआ है। तो गलत जानकारी का होना, अविद्या का होना और गलत संशय का होना, दोनों अलग-अलग बातें हैं। मैंने देखा सड़क पर रस्सी पड़ी है और उसे सांप समझ लिया, अविद्या, और मेरे मन में संशय चल रहा है, रस्सी है कि सांप है, रस्सी है कि सांप है, ये संशय है। कह रहे हैं कि उस परम पुरुष परमेश्वर को देख लेने पर दोनों ही समस्याएँ समाप्त हो जाती हैं। पहला, जहाँ हमने कुछ मान लिया है जो कि सही नहीं है, वो गलत माना हुआ भी हट जाता है, सही जानकारी आ जाती है, विद्या आ जाती है। दूसरा, अगर कहीं संशय है, नहीं समझ पा रहे हैं, तो वो भी हट जाता है। भिद्यते हृदय ग्रंथि छिद्यन्ते सर्व संशया है, एक भी संशय शेष नहीं रहता, सर्व संशय हट जाते हैं। फिर कहते हैं क्षीयन्ते च अस्य कर्माणि, और जो व्यक्ति देख रहा है, जो देख लेता है, उसके सर्व कर्माणि क्षीयन्ते, सारे कर्म नष्ट हो जाते हैं। कौन से कर्म? वो कर्म जिनका फल मिलना है। क्योंकि हम देखते हैं कि तीन प्रकार के कर्म होते हैं।
शुक्ल का तीन नहीं, चार प्रकार के बल्कि। शुक्ल अच्छे कर्म, कृष्ण कर्म बुरे कर्म, शुक्ल कृष्ण कर्म मिश्रित, यानी कुछ अच्छे कुछ बुरे मिले जुले कर्म। और चौथे होते हैं अशुक्ल अकृष्ण कर्म, न अच्छे न बुरे। ये न अच्छे और न बुरे कर्म वही कर्म होते हैं कि जिनका फल नहीं मिलना होता है। तो कह रहे हैं कि जिनका फल नहीं मिलना होता है उनको तो कर्मों में गिनिए ही मत। क्यों? क्योंकि कर्मों की एक निश्चित परिभाषा है। कर्म हम उसे ही कहेंगे जिसका फल मिलना होगा, बाकियों को हम कर्म ही नहीं करेंगे कहेंगे। जब कर्म फल व्यवस्था की बात आती है तो तब हम जिनका फल नहीं मिलना है उन्हें कर्म नहीं कहा जाएगा, ये नियम है। तो फिर कौन से कर्म नष्ट होते हैं जिनका फल मिलना है? क्योंकि कर्म वही जिनका विपाक होना हो, विपाक अर्थात फल मिलना हो। तो फिर मुक्ति में जाने से पहले परमेश्वर के दर्शन कर लेने पर, परमेश्वर जब हमें स्वीकार कर लेता है अपने दर्शन के लिए, तब क्षीयन्ते च अस्य कर्माणि, इस व्यक्ति के देख लेने वाले व्यक्ति के सारे कर्म नष्ट हो जाते हैं, यानी उनका फल अब नहीं मिलता, अब वो हमारे कर्म फल की पिटारी में नहीं रहेंगे। तो फिर प्रश्न है कि अगला मुक्ति के बाद का जन्म कैसे होगा बिना कर्मों के? दरअसल वो बिना कर्मों का जन्म हमारी स्वाभाविक आवश्यकता और इच्छा के कारण होगा, क्योंकि मनुष्य की स्वाभाविक इच्छा और स्वाभाविक आवश्यकता है सुख पाना, और मुक्ति में अनंत काल में रहने पर उसे अनंत सुख नहीं मिल सकता। एक दिन वो सुख ही उसके लिए एक बोझ, एक बंधन, एक दुख बन जाएगा। उससे पहले पहले ही परमेश्वर एक नया जन्म दे देता है कि जाओ, शरीर लो, कर्म करो, पुण्यार्जन करो, और फिर से पुण्य करते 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 फिर से आ जाओ मोक्ष में, क्योंकि उसके बिना मोक्ष का सुख सुख नहीं लगेगा तुम्हें। जब तक दुख नहीं भोग लेते तब तक सुख का कोई मूल्य नहीं रह जाएगा। इसलिए तस्मिन दृष्टि परावरे, ऐसे उस परावर बाहर और भीतर सब स्थान पर ओतप्रोत हुए, सब स्थान पर रम रहे परमेश्वर को देख लेने पर ये सारे कार्य हो जाते हैं। फिर आगे कहते हैं, हिरण्मये परे कोशे विरजम ब्रह्म निष्कलम तत्शुभ्रम ज्योतिषा ज्योति तद्यद आत्म आत्मविदो विदुः। बहुत सुंदर और बहुत महत्वपूर्ण श्लोक है। वे लोग जो सोचते हैं कि संसार में रहते हुए ही कोई उपाय बताइए, घर में हम अपने बच्चों से बहुत अधिक लगाव रख करके भी रहें और बस ऐसी स्थिति में ही हमें मोक्ष की योग्यता प्राप्त हो जाए, कोई ऐसा तरीका बताया जाए, तो ऐसा तरीका अगर उपनिषदों से पूछते हैं तो उपनिषद कहती है न, असंभव है। हाँ, घर में रह सकते हैं, बिना लगाव के रह सकते हैं तो रह लीजिए।
प्रारंभिक स्थिति में रह सकते हैं, कोई बात नहीं, छूट है। प्रारंभिक स्थिति में कोई भी व्यक्ति सीधे सीधे अपने घर बार को नहीं छोड़ता है, लेकिन कुछ दिनों के पश्चात, कुछ समय के उपरांत बाद में क्या हम यहीं पर अटके रहेंगे? तो उपनिषद कहती है नहीं, यहाँ से एक कदम आगे बढ़ाना ही पड़ेगा, अनिवार्य है, इसके बिना जो चाहते हैं वो नहीं मिलेगा। कह रहे हैं हिरण्मये परे कोशे विरजम ब्रह्म निष्कलम। निष्कलम ब्रह्म, ऐसा ब्रह्म जिसमें किसी प्रकार का कोई कल नहीं है। कल अर्थात कल के दो अर्थ होते हैं। पहला, जिसमें कलाएँ नहीं होती, जिन सोलह कलाओं को हम अभी पढ़ करके आए हैं। छठे प्रश्न में जिन सोलह कलाओं के बारे में हमने प्रश्नोपनिषद में पढ़ा था, उन्हीं सोलह कलाओं से रहित परमेश्वर को कहते हैं निष्कल। ध्यान दीजिएगा, निष्कलंक नहीं है ये। निष्कलंक होता तो उसका अर्थ होता जिसमें कोई मलिनता है, जिसमें कोई गंदगी है, कोई गंदा टीका लगा हुआ है, उसको निष्कलंक कहते हैं। टीका न लगा हुआ होना, कलंक है तो कलंकवान, और कोई कलंक नहीं है उसको निष्कलंक कहते हैं। पर यह निष्कलंक शब्द नहीं है, यह शब्द है निष्कल, अर्थात एक भी कला परमेश्वर में नहीं है, न प्राण है, न मन है, न शरीर है, कोई नहीं है, उसमें कोई कला नहीं है। यहाँ तक कि उसका नाम, नाम भी परमेश्वर का किसी और का दिया हुआ नहीं है, उसकी कला नहीं है, बल्कि उसका नाम भी स्वाभाविक है। तो कहा उस निष्कल ब्रह्म, और दूसरा अर्थ यह भी हो सकता है कि परमेश्वर में कोई मलिनता नहीं है, पर वो शब्द ही ये नहीं है। तो ऐसे बिना कलाओं वाले ब्रह्म कैसा है वो ब्रह्म? विरजम। विरजम अर्थात रज कोई प्रकार का नहीं है उसमें। रज का अर्थ होता है किसी प्रकार का कोई धब्बा। रज का अर्थ होता है मल, गंदगी। जैसे आप लोगों ने सुना होगा किसी व्यक्ति की चरण रज ले लेना। प्रायः जो लोग गुरुओं के पीछे दौड़ते फिरते हैं, जैसे भी पिछले दिनों उत्तर प्रदेश में हाथरस में एक दुर्घटना हुई कि एक बाबा जो कि ठग है, एक धर्मगुरु जो कि संसार को प्रदूषित कर रहा है, एक ऐसा गुरु जो समाज को ठग रहा है और प्रतिदिन ठग रहा है, उन लोगों को जो बेचारे कम पढ़े लिखे हैं, कम बुद्धिमान हैं, जिन्हें केवल एक ही उद्देश्य है, कुछ धन मिल जाए, कोई नौकरी मिल जाए, हमारा थोड़ा सा रोग दूर हो जाए। ऐसे ही ईसाई लोग भी होते हैं। ये सबके सब लोग एक काम ज़रूर करते हैं कि हमारी चरण रज लो, अर्थात हमारे पैरों की गंदगी लो, मिट्टी लो हमारे पैर की, और इनकी चरण रज लेने के लिए भीड़ उमड़ पड़ती है। ये नहीं सोचती, ये नहीं देखती कि रज का अर्थ होता है मल, गंदगी। चरण रज ले लीजिए, कुछ मिल जाएगा, नहीं मिलेगा। क्योंकि यदि परमेश्वर को पाना है तो हमें रज से तो अलग होना पड़ेगा ना, विरज होना पड़ेगा। अरे परमेश्वर है ही विरज। जो परमेश्वर स्वयं में विरज है, वो परमेश्वर हमें गंदगी में डाल करके प्रसन्न कैसे हो सकता है? ये तो हमारी सबसे बड़ी भूल हुई। ये तो हम परमेश्वर से कोसों दूर और आ गए हैं। इसलिए अगर हमारे मन में कहीं भी ये भावना चल रही है कि हम रज लेकर के और विरज परमेश्वर तक पहुँच जाएँगे, ये असंभव है। जैसा परमेश्वर है उस तक जाने के लिए वैसा बनना पड़ेगा। परमेश्वर गंदगी से रहित है, रज से रहित है। हमें भी किसी तुच्छ मनुष्य के चरणों की रज से बिल्कुल अलग होना पड़ेगा। और तुच्छ मनुष्य के चरणों की रज तो छोड़िए, हमारे मन में जो गलत भावनाएँ, मलिनता भरी पड़ी हैं, ऐसी रज, ऐसी मलिनताओं से भी बहुत दूर होना पड़ेगा। विरजम, क्योंकि वो ब्रह्म कैसा है? निष्कल है, कलाओं से रहित है। ऐसे बाबा जो अपने आप को भगवान कहते हैं, जो अपने आप को कल्कि का अवतार कहते हैं, ऐसे बाबाओं में तो कलाएँ भरी पड़ी हैं। ऐसे बाबाओं के तो दो हाथ, दो पैर, दो आँख, नाक, कान, नाम, रूप सब कुछ है, इंद्रियाँ, प्राण सब कुछ है। ऐसे सामान्य तुच्छ मनुष्य निष्कल ब्रह्म की भांति नहीं हो सकते। तो कहा ब्रह्म निष्कल है, विरज है और परे क्रोशे, हिरण्मये परे क्रोशे। यूँ समझ लीजिए कहाँ पर है वो, उसके रहने का स्थान कहाँ है, तो कह रहे हैं परे कोशे। जो एक कोश है, जो खजाना है, उस खजाना कैसा है? श्रेष्ठ खजाना है, मतलब बेहतर खजाना है। ऐसा खजाना है कि जिसको पाकर के व्यक्ति और कुछ पाने की इच्छा ना करे, ऐसा खजाना, ऐसी संपत्ति, ऐसा कोष। जब राजाओं के पास संपत्ति होती है जहाँ पर, तो उसको कोषागार कहा जाता है, क्योंकि वहाँ पर सारी संपत्ति इकट्ठी है। कोष का मतलब ही होता है धन संपत्ति जहाँ पर इकट्ठी है, ऐसा वो भवन, ऐसा वो स्थान कोषागार कहलाता है, और उस संपत्ति को हम कोष कहते हैं। तो कह रहे हैं हिरण्मये परे क्रोशे, ऐसा वह परमेश्वर हिरण्मय। हिरण्मय का अर्थ होता है सोना। हिरण्मय अर्थात सोनेमय, स्वर्णमय, सोने से बना हुआ। जैसे हम सोने से कुछ आकृति बना दे तो उसको कहा जाएगा स्वर्णमय आकृति। लंका को कहा जाता था स्वर्णमयी लंका। नमे स्वर्णमयी लंका लक्ष्मण रोचते।
क्योंकि जननी जन्म भूमिश्च स्वर्गादपि गरीयसी। राम कहते हैं लक्ष्मण से, ऐसा स्वर्णमयी लंका न मे लक्ष्मण रोचते, कि ये जो सोने से बनी स्वर्णमयी लंका है ना, ये मुझे सुंदर नहीं लगती, ये मुझे रुचिकर नहीं लगती, अच्छी नहीं लगती, क्योंकि जननी और जन्मभूमि, अपनी मातृभूमि और अपनी माता, ये दोनों स्वर्गादपि गरीयसी, स्वर्ग से भी बढ़कर के होती हैं। तो वहाँ पर स्वर्णमय शब्द आया है, जिसका अर्थ ही होता है सोने से बना हुआ कुछ। यहाँ पर भी शब्द है हिरण्मय, अर्थात हिरण्य से बना हुआ कुछ। तो जो हिरण्यमय अर्थात सोने से बना एक कोष है, एक भंडार है, उस भंडार में विरज निष्कल ब्रह्म परमेश्वर है। और वह अभी क्या है इसको समझेंगे कैसे है। तत् शुभ्रम ज्योतिषाम ज्योति, तत् वह परमेश्वर, वह ब्रह्म, शुभ्रम एकदम शुद्ध है, एकदम प्रकाशमय है। ज्योतिषा ज्योति, जो हमें संसार में कुछ छोटी ज्योतियाँ दिखाई दे रही हैं, जिसको हम सूर्य चंद्रमा कहते हैं या तारे कहते हैं, जिनसे ज्योति पृथ्वी तक आ रही है, उनकी भी ज्योति परमेश्वर है, यानी उनको भी प्रकाश परमेश्वर से मिलता है। हमारे पास हमारी दो आँखें हैं, हमारी ज्योति है। हमारे पास हमारी पाँच ज्ञानेंद्रियाँ हैं, आँखों के अतिरिक्त चार और ज्योति है हमारी, क्योंकि ज्योति का अर्थ ही होता है कुछ जान लेने वाली। तो पाँचों ज्ञानेंद्रियाँ कुछ कुछ जानती हैं। इन ज्योतियों की ज्योति अर्थात इन इंद्रियों को भी प्राण देने वाला परमेश्वर, ऐसा वह परमेश्वर जो ज्योतियों की ज्योति है, शुभ्र अर्थात प्रकाशमय शुद्ध है, निष्कल है, उसमें सोलह कलाओं में से कोई कला नहीं है, विरज है, मलिनता रहित है और एक स्वर्णमय श्रेष्ठ उत्तम कोष में है। ऐसे उस परमेश्वर को तत् यत आत्मविदो विदुः, आत्मा को जानने वाले लोग उसको जान लेते हैं। अब एक प्रश्न आता है हमारे मन में, प्रश्न ये कि वह परमेश्वर सोने से बने हुए खजाने में छिपा हुआ है, कैसे? परमेश्वर तो हमने सुना है सब जगत में व्याप्त है, फिर वो खजाने में छिपा हुआ है। हाँ, वो खजाने में छिपा हुआ है। क्यों? क्योंकि ये जो संसार है ना, ये हमारी इंद्रियों के लिए खजाना है, क्योंकि ये हमारे शरीर के लिए खजाना है। मैं जो अन्न खाता हूँ ना, वो अन्न मेरे लिए खजाना है, वो मेरे लिए बहुत बड़ी संपत्ति है। मैं जो वस्त्र पहनता हूँ, फ़िलहाल मेरे शरीर को सर्दी गर्मी से बचाने के लिए वस्त्र मेरे लिए एक बड़ी संपत्ति है। मैं जिस शरीर के अंदर रह रहा हूँ, वो शरीर मेरे लिए बड़ी संपत्ति है। मैं जिस भवन में इस समय बैठा हूँ, वो मेरे लिए एक बड़ी संपत्ति है। मैं इस पूरी दुनिया में रह रहा हूँ, इसमें पेड़ पौधे, वृक्ष, वनस्पति, फल फूल, कंद, मेवे, मिष्टान्न, भोजन, वस्त्र, सब कुछ जो है वो मेरे शरीर के लिए संपत्ति है। और वैसे भी वैसे भी जो लोग संपत्तिशाली कहे जाते हैं, वो संपत्ति माने क्या? कहाँ से आती है वो संपत्ति? तो जिसके पास रिसोर्सेज का अधिकार है, भंडार है, वो व्यक्ति उतना ही अधिक संपत्तिशाली होता है। संपत्ति का मतलब सच में कुछ चमकदार सोने की डलियाँ नहीं है संपत्ति का अर्थ। संपत्ति का अर्थ ही है ये संसार जो कि मेरे लिए बड़े काम का है, मेरे शरीर को चलाने के लिए जो मूलभूत आवश्यकताएँ पूरी करता है। ऐसा ये संसार जो मुझे श्वास लेने के लिए हवा, ऑक्सीजन, प्राणवायु देता है, पीने के लिए पानी देता है, खाने के लिए अन्न देता है, मेरी अन्य आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए जो बेसिक रिसोर्सेज हैं, जो मूलभूत संसाधन है, वो मुझे उपलब्ध करवाता है। ऐसा यह संसार हिरणमय कोश है। और इसी हिरणमय कोश, इसी संसार में परमेश्वर बैठा हुआ है, परमेश्वर विराजमान है। लेकिन उसको पाएँगे कैसे? क्यों इस शब्द का प्रयोग किया गया कि परमेश्वर स्वर्णमय कोश में बैठा हुआ है? इसके पीछे कारण है, क्योंकि इससे पहला श्लोक कहता है कि तस्मिन दृष्टि परावरे, उस परावर परमेश्वर को देख लेने पर हृदय की गांठें खुल जाती हैं, संशय दूर हो जाते हैं, हमारे कर्म नष्ट हो जाते हैं। लेकिन दृष्टि देख लेने पर, बिना देखे नहीं, और उसको देखने में सबसे बड़ी बाधा आती है ये चमकदार संसार, चकाचौंध वाला संसार। जो लोग संसार की भौतिक चकाचौंध में आकर के और बस इसी में लगे रहते हैं, उनको तो एक बार छोड़ दीजिए। जो सामान्य मनुष्य है, जो बहुत चकाचौंध पसंद नहीं करता, जिसे नहीं अच्छा लगता कि पैसे की बर्बादी हो, जिसे नहीं अच्छा लगता कि लाखों रुपए एक ही बार में पटाखों में उड़ा दिए जाएँ, जिसे नहीं अच्छा लगता कि केवल शो ऑफ के लिए कई लाख रुपए खर्च किए जाएँ, ऐसा व्यक्ति भी अपने शरीर की आवश्यकताओं पर तो ध्यान देता है ना। ऐसा व्यक्ति भी अगर उसे जीवन और मृत्यु में से किसी एक को चुनना हो तो वो जीवन चुनेगा। ऐसा व्यक्ति भी अपने कम से कम मिनिमम आवश्यकताओं के लिए घर तो बनाता ही है ना, अपनी न्यूनतम आवश्यकताओं के लिए वस्त्र तो इकट्ठे करता ही है ना, अपनी न्यूनतम आवश्यकता के लिए एक वाहन तो खरीदता है ना। लेकिन अगर कोई व्यक्ति उस पर भी चोट पहुँचाने लगे, शो ऑफ नहीं करता है, ऐसा व्यक्ति दिखावा नहीं करता है, संतुष्ट रहता है उपलब्ध साधनों में, पर जो मौलिक है वो तो उसको भी चाहिए। उससे परे उसके लिए भी देखना असंभव हो जाता है। उससे परे जब दृष्टि जाएगी, क्योंकि ये जो शरीर, ये जो शरीर की आवश्यकताओं की वस्तुएँ, इन्हीं में तो परमेश्वर बैठा है, इन्हीं में तो परमेश्वर विराजमान है। खाते हुए भोजन में, ग्रहण करती हुई प्राणवायु में, जो हम प्राणवायु ले रहे हैं, जो भोजन हम कर रहे हैं, उस प्राणवायु को लेते समय अगर प्राणवायु में परमेश्वर दिखने लगे, अनुभव होने लगे, तब तो बात है, तब तो ये श्लोक सार्थक होगा। नहीं तो लोगों को ऑक्सीजन में केवल ऑक्सीजन और प्राणवायु ही दिखाई देती है और कुछ नहीं। खाना खाते हुए निवाले में केवल अन्न दिखाई देता है, भूख का इलाज दिखाई देता है और कुछ नहीं। इसलिए इसी हिरणमय कोश में, इसी संपत्तिशाली संसार में, संसार की वस्तुओं में ही परमेश्वर है और कहीं नहीं है। यहीं ढूंढो, इन्हीं में देखो, दिख जाएगा। और इसको आत्मविदो विदु, जो आत्मा को जानने वाले लोग हैं वही जान पाते हैं, सब नहीं जान पाते। सब लोगों के लिए तो एक सामान्य सी चीज है। जैसे मुझे कहीं कोई गोली पड़ी मिल जाए तो मेरे लिए तो बस एक सफेद गोली है, किसी सॉल्ट से बनी हुई, मेरे लिए और कुछ नहीं है, व्यर्थ है, बेकार है। लेकिन अगर किसी डॉक्टर को मिल जाए, वो तुरंत देख लेगा कुछ है, किसी गंभीर रोग का इलाज है। किसी व्यक्ति को सड़क चलते कोई वनस्पति दिखाई दे जाए तो वो उसको यूँ ही पैरों से मसलता हुआ निकल जाएगा, लेकिन जो वनस्पतियों का जानकार है वो तुरंत देखेगा, अरे इससे तो ये रोग दूर हो सकता है। और हाँ, उसके लिए लैब का परीक्षण करना भी आवश्यक नहीं है। पत्तों की बनावट, पत्तों का रंग रूप भी बता देता है कि ये औषधि लगभग लगभग किस गुण वाली है। ये आयुर्वेद के जानकार अच्छे से जानते हैं कि किसी पत्ते, किसी फूल का रंग किस ऋतु में फूल दे रही है, फल दे रही है, वो साथ ही साथ किस स्थान पर उगी हुई है, तो उसका स्थान किस ऋतु में बहुत अधिक चलती है, फूल फल देती है, साथ ही पत्तों का रंग कैसा है, आकृति कैसी है, ये सब कुछ मिलाकर के ये बता देते हैं। मूल मूल केवल केवल बाहर बाहर से मोटी मोटी जानकारी मिल जाती है कि लगभग किस रोग में काम आ सकती है। ये वात रोग की औषधि है, पित्त रोग की औषधि है, कफ रोग की औषधि। तो जो जानने वाले हैं वो जान लेते हैं, नहीं जानने वाले पैर रख करके कुचल कर निकल जाते हैं। ऐसे ही आत्मा को जानने वाले लोग, आत्मविद, आत्मा को जानने वाले लोग जान लेते हैं, हर चीज में परमेश्वर को देख लेते, बाकी नहीं देख पाते। फिर कहा न तत्र सूर्यो भाति। इस श्लोक को हम पहले भी पढ़ाए हैं, इसको हमने इससे पहले भी पढ़ा है। न तत्र सूर्यो भाति, संभवतः कठोपनिषद के अंत में, न चंद्र तारकम नेमा विद्युतो भांति कुतो अयमग्नि तमेव भांतम अनुभाति सर्वम तस्य भाषा सर्वमिदं विभाति। श्लोक सरल है, पहले पढ़ चुके हैं। कह रहे हैं न तत्र सूर्यो भाति, और जब उस परमेश्वर के दर्शन हो जाते हैं तो वहाँ सूर्य उसके सामने फीका लगने लगता है। न सूर्यो भाति, सूर्य का प्रकाश प्रकाश नहीं रह जाता। न चंद्र तारकम, चाँद और तारे भी कोई विशेष प्रकाश नहीं देते, सब डिम लगने लगते हैं।
फिर कहा, न इमा विद्युत, जो ऊपर बिजली चमक रही है, ये भी कोई विशेष नहीं रह जाती। कुतो यम अग्नि, फिर ये धरती पर जलने वाली तुच्छ अग्नि तो सामने क्या ही कुछ अपना अस्तित्व रख पाएगी, ये भी कुछ विशेष नहीं रह जाती उसके सामने। तमेव भांतम अनुभाति सर्वम, क्योंकि ये सब जो चमक रहे हैं, प्रकाश दे रहे हैं, उसी परम पुरुष परमेश्वर के प्रकाश के आधार पर ये सब प्रकाश दे रहे हैं। इसलिए उस परमेश्वर की चमक के सामने ये सब इनकी चमक फीकी है। तस्य भाषा सर्वमिदं विभाति, उसी परमेश्वर ने आत्मा बन करके, ऊर्जा बन करके इन सब ग्रहों, उपग्रहों को चलाया हुआ है, चमकाया हुआ है। क्योंकि श्लोक पढ़ चुके हैं इस पर, इसलिए अधिक चर्चा नहीं करेंगे। अगला ग्यारहवां श्लोक, ब्रह्म एव इदम अमृतम पुरस्तात् ब्रह्म पश्चात ब्रह्म दक्षिणतः च उत्तरेण अधश्च ऊर्ध्वं च प्रसृतम ब्रह्म एव इदम विश्वमिदम वरिष्ठम। और और एक समस्या का हमारी हल कर देते हैं कि कहां कहां है परमेश्वर। ब्रह्म एव इदम अमृतम पुरस्तात्, अर्थात हमारे जन्म से पहले, हमारे जन्म के पूर्व में, पुरस्तात् या हमारे सामने, दोनों अर्थ हैं। पुरस्तात् मतलब पहले और सामने। ब्रह्म एव इदम अमृतम, ये जो हमें अमृत दिखाई दे रहा है ना लक्ष्य के रूप में हमारे सामने, या हमारे जन्म से पहले जब हम मोक्ष में थे तब था, या हमारे जन्म से पहले एक परमेश्वर जो सदैव से था, सदैव से है और सदैव रहेगा, वह परमेश्वर, या जो हमारा लक्ष्य हमारे सामने टारगेट है इस समय, पुरस्तात्, जो हमारे सामने अमृत रूपी, हमारे सामने मोक्ष रूपी लक्ष्य है, ये कौन है? कह रहे हैं ब्रह्म एव इदम, ये ब्रह्म ही है। ब्रह्म और अमृत, ब्रह्म और मोक्ष दो अलग अलग आइडेंटिटी नहीं है, दो अलग अलग अस्तित्व नहीं है, बल्कि कह रहे हैं ब्रह्म एव इदम, ये मोक्ष और कुछ नहीं बल्कि ब्रह्म ही मोक्ष है, ब्रह्म ही अमृत है, जो हमारे लक्ष्य के रूप में सामने है। ब्रह्म पश्चात, और ब्रह्म ही हमारे पीछे है। पीछे अर्थात जिसको मैं कह रहा था कि जहां से हम आए हैं, जहां से हमारा जन्म हुआ है और जहां हम जाएंगे, यानी जो हमारे सामने लक्ष्य है और जिसको हम पीछे छोड़ आए हैं, वो दोनों परमेश्वर ही हैं। आगे पीछे ब्रह्म एव इदम अमृतम, पुरस्तात् ब्रह्म पश्चात ब्रह्म, दक्षिणतः च उत्तरेण च, हमारे दाएं बाएं ऊपर नीचे आगे पीछे, जिसको संध्या के मनसा परिक्रमा मंत्रों में हम बार बार दोहराते हैं। हम कहते हैं कि प्राची दिग अग्नि, हे परमेश्वर आप अग्नि के रूप में हमारे सामने की दिशा में हो। दक्षिणा दिगिंद्रो, आप हमारे दक्षिण में इंद्र के रूप में हैं। प्रतीची दिग्वरुण, आप प्रतीची हमारे पीछे की दिशा में वरुण के, वरुण रूपी परमेश्वर के रूप में हैं। ऐसे ही उदीची दिक सोम, आप हमारी उत्तर दिशा में सोम के रूप में हैं।
ऐसे ही ध्रुवा दिग विष्णु, आप नीचे की ओर विष्णु के रूप में हैं और ऊर्ध्वादिक बृहस्पति ही, आप ऊपर की दिशा में बृहस्पति के रूप में हैं। तो हमारे सामने, पीछे, दाएँ, बाएँ, ऊपर और नीचे सब ओर परमेश्वर ही है। ब्रह्म एव इदम अमृतम। पुरस्तात्, पश्चात, दक्षिणतः, उत्तरेण, अधश्च, ऊर्ध्वम च, ऊपर और नीचे सब दिशाओं में परमेश्वर ही है जो अलग अलग तरह से हमें सुख पहुँचा रहा है, हमारे लिए संपत्ति बन करके, हमारे शरीर को चलाने के लिए, हमारी इंद्रियों के सुख के लिए अलग अलग वस्तुओं की रचना करता है। यही परमेश्वर सबोर प्रसृतम प्रसृतम अर्थात फैला हुआ है। ब्रह्म एव इदम विश्वमिदम वरिष्ठम, ये सब ब्रह्म ही है जो कि वरिष्ठ ब्रह्मांड, वरिष्ठ विश्व हमें दिखाई दे रहा है। वरिष्ठ अर्थात वर्णियों में सर्वाधिक वर्णीय। वरिष्ठ किसे कहते हैं? एक शब्द आपने सुना होगा, वरेण्यम, गायत्री मंत्र में आता है। वरेण्यम का अर्थ होता है चुनने योग्य। जो भी वस्तु वर होगी उस वर का अर्थ होगा अच्छी, बेहतर, औरों से अच्छी। वरीय का अर्थ होता है थोड़ी और अधिक अच्छी। वर अच्छा, वरीय औरों से अच्छा और वरिष्ठ सबसे अच्छा। जैसे श्रेय अच्छा, श्रेयस औरों से अच्छा और श्रेष्ठ सबसे अच्छा। ऐसे ही शब्द आता है वरिष्ठ, अर्थात सबसे अधिक चुनने योग्य, सबसे अधिक अच्छा, सबसे अधिक सुंदर। ये जो इदम विश्वम, ये जो संसार है जो कि सबसे अच्छा है, सबसे हमारे लिए अमूल्य है, अनमोल है, इस समस्त संसार में ही ऊपर नीचे दाएँ बाएँ आगे पीछे अमृत रूपी ब्रह्म, यानी हमें जिससे मोक्ष मिलेगा वो मोक्ष रूपी ब्रह्म फैला हुआ है। जिस ब्रह्म को जानने की बात चल रही थी कि उसको देख लेने पर सारी समस्याओं का हल हो जाता है, वह परमेश्वर हमारे ही आसपास विराजमान है। एक और प्रश्न आता है कई बार, प्रश्न ये कि मोक्ष कहाँ पर है? जब मोक्ष होता है तो हम कहाँ जाते हैं? कौन सा वो स्थान है जहाँ पर हमें जाना पड़ता है? तो कोई स्थान नहीं है जहाँ जाना पड़ेगा। यही इसी ब्रह्मांड में जहाँ जहाँ परमेश्वर व्यापक है, बस वहीं अमृत भी है, वहीं मोक्ष भी है। मोक्ष के लिए कहीं अलग जाने की आवश्यकता नहीं है। हमारी आत्मा इस शरीर के बंधन से बाहर निकलेगी, ब्रह्मांड में रहते हुए भी ब्रह्मांड के बंधनों से अलग होगी। ठीक वैसे ही जैसे हम अभी कहीं किसी संस्था में जाएँ तो हम बंधन में रहेंगे। उस संस्था में जाकर के संस्था के नियमों का पालन करना पड़ेगा, करना ही चाहिए। आप आर्य समाज की किसी संस्था में गए, जिस संस्था में मैं रहता हूँ वहाँ आए तो आपको कहा जाएगा यज्ञ में अनिवार्य रूप से आना है, आप बंधन में हैं। भोजन का ये समय है, इसी समय भोजन करना है, आपको करना पड़ेगा। रात को इतने बजे एंट्री होगी, इसके बाद नहीं होगी, बंधन है। इतने बजे के बाद दरवाज़ा नहीं खुलेगा, द्वार नहीं खुलेगा, बाहर नहीं जा सकते, बंधन है। तो ये बंधन है। लेकिन जब हम इन बंधनों से ही मुक्त हो जाएँ, रहेंगे यहीं पर। मान लीजिए कोई अधिकारी व्यक्ति है, उस अधिकारी के लिए नियम लागू नहीं होते, क्योंकि उस, वो अधिकारी काम ही इतना करता है, उसे कई बार बाहर भी जाना पड़ता है, कई बार भोजन विलंब से भी करता है, क्योंकि उसे सभा को चलाने के लिए, संस्थाओं को चलाने के लिए बहुत सारी भागदौड़ करनी पड़ती है। तो उसके लिए भोजन का नियम नहीं रहता कि इसी समय करना है। वो देर से भी आएँगे तो उनके लिए भोजन उपलब्ध होगा। रहते हुए भी बंधन में नहीं, मोक्ष हो गया है। ऐसे ही विश्वम इदम वरिष्ठम, ये जो वरिष्ठ संसार है, ये जो श्रेष्ठ संसार है, इस संसार के कण कण में ही परमेश्वर रमा हुआ है और वो अमृत है, वही तो मोक्ष है। कहीं जाने की आवश्यकता नहीं है मोक्ष के लिए। यहाँ इस शरीर के बंधन से छूटते ही बस मोक्ष ही है, रहना यही है, बस बंधन में नहीं रहना। तो इतना सुंदर, इतना स्पष्ट विवरण हमें मुंडकोपनिषद प्रदान करती है। ये तीन श्लोक हमने पढ़े और इन तीनों श्लोकों में हमारी बहुत सारी समस्याओं का समाधान है। एक श्लोक और पढ़ा लेकिन वो पहले आ चुका है, दसवां श्लोक, इसलिए उस पर हमने बहुत अधिक चर्चा नहीं की है। हम इस आज के प्रकरण को यहीं विराम देते हैं।